नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको neopeptine capsule के बारे में जानकारी देंगे। हम इस वीडियो में जानेंगे कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी होती है, इसके कंटेंट, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो कृपया वीडियो को पूरी देखें जिससे आपको neopeptine capsule के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। फ्रेंड्स, इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल saurabhgyanear को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और घंटी के निशान पर ज़रूर क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हमारे चैनल पर दवाइयों से जुड़ी जानकारी मिलती रहती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो neopeptine capsule इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 77 रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और यह 10 कैप्सूल की एक स्ट्रिप में आता है। और इसकी जो मार्केट प्राइस होती है वह समय के साथ साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। और इसकी कंपनी की बात करें तो इसे रेप्टाकॉस ब्रीड कंपनी लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है। और आइए जान लेते हैं इस कैप्सूल के कंटेंट के बारे में। इसमें अल्फ़ा अमाइलोज जो कि 100 mg में होता है और पाइपिन जो कि 100 mg में होता है और सिमेथिकॉन जो कि 30 mg में होता है। और आइए जान लेते हैं इस कैप्सूल के यूजेस के बारे में। neopeptine capsule का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। सबसे पहले इस कैप्सूल का इस्तेमाल अगर आपके पेट में बार बार गैस बनने लगती है और आप जो भी खाते पीते हैं वह भोजन आपका डाइजेस्ट नहीं हो पाता, तो इस कैप्सूल का इस्तेमाल करने से जो भी आप खाते पीते हैं वह अच्छी तरह से डाइजेस्ट होता है और गैस की समस्या दूर होती है। इसके अलावा इस कैप्सूल का इस्तेमाल पेट में दर्द, जलन, गैस, एसिडिटी जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इस कैप्सूल का इस्तेमाल करने से जो आपके सीने में जलन होती है उस समस्या से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा जब आपके पेट में भोजन डाइजेस्ट नहीं होता तो पाचन शक्ति कमज़ोर होने लगती है, जिससे आपका पेट फूलने लगता है और पेट में खाना डाइजेस्ट नहीं होता है, जिससे पेट में गैस की समस्या उत्पन्न होती है। और इन्हीं सभी समस्याओं को दूर करने के लिए इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। तो यह बहुत ही बेहतरीन कैप्सूल है जो कि पाचन क्रिया को ठीक करता है। और आइए जान लेते हैं इस कैप्सूल की डोज के बारे में। neopeptine capsule को कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए।
इस कैप्सूल की नॉर्मल डोज एक एडल्ट व्यक्ति में एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को खाना खाने के बाद लिया जा सकता है। और इस कैप्सूल को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें, तभी इस कैप्सूल का इस्तेमाल करें, क्योंकि इस कैप्सूल की डोज उम्र और वज़न के हिसाब से अलग अलग होती है और कितने दिन तक इस्तेमाल करना है यह उसकी समस्या के ऊपर निर्भर करता है। तो डॉक्टर आपको जितनी मात्रा में इस कैप्सूल का इस्तेमाल करने को कहें, आप उतनी मात्रा में इसका इस्तेमाल करें। और आइए जान लेते हैं इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस कैप्सूल के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट में जी मचलाना, उल्टी होना, दस्त होना, कब्ज होना, पेट में दर्द होना और कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम हो सकती है। तो यह सब इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सबको नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, यह थी हमारी आज की जानकारी neopeptine capsule के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।